Guys welcome back, now we are coming to discuss, अब हम आपके बारे में डिस्कस करने वाला है आपका क्वांटिटेटिवली ग्रोथ रेट का बारे में, ठीक है, जिसमें आपको दो टर्म मिल, मतलब समझने को मिलेगा। आप एक तो होगा आपका Absolute growth rate और एक होगा आपका relative growth rate. Very simple, absolute मतलब क्या, एक्चुअल ग्रोथ रेट क्या है, मैं अभी फिगर से दो मिनट में समझाता हूँ, अभी समझ लीजिए बस। एब्सोल्यूट मतलब एक्चुअल ग्रोथ रेट कितना हो रहा है। सपोज आज मैं ये पेन, सपोज एक पेन है ये आज टू सेंटीमीटर का है, कल इसका लेंथ फोर सेंटीमीटर हो गया, तो आप कितना सेंटीमीटर ग्रोथ बोलोगे, टू सेंटीमीटर। तो वो एक्चुअल सेंटीमीटर, एक्चुअल जो ग्रोथ हो रहा है उसको आप बोलोगे absolute growth. Relative growth rate अगर बात करूं मैं, Relative growth rate का बात करने से इनिशियली का कंपेयर में अब जो नया ग्रोथ होने वाला है आप उसको कंपेयर करोगे, ठीक है। दैट इज समझ नहीं पाए तो कोई बात नहीं, अभी मैं डायग्राम से समझा देता हूँ, एक मिनट आप समझो। जैसे कि ये एक लीव है जिसका इनिशियली ये ग्रीन पार्ट जो है वो इनिशियल इनिशियल उसका मतलब सरफेस एरिया है, इनिशियली कितना है फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। और ये एक पत्ता है जिसका इनिशियली कितना सेंटीमीटर है, फिफ्टी सेंटीमीटर। कुछ समय दे दिया, एक हफ्ता बाद एक महीना दे दिया, उसके बाद इसका टोटल साइज कितना हुआ, टेन सेंटीमीटर। एंड इसका टोटल कितना साइज बढ़ा, तो मतलब टोटल कितना हो गया फिफ्टी से ये फिफ्टी फाइव सेंटीमीटर हुआ। जस्ट देखिए अभी फिफ्टी फाइव से फिफ्टी से फिफ्टी फाइव हुआ और ये फाइव से टेन हुआ। तो अगर मैं इसका बात करूं, इसका एब्सोल्यूट एक्चुअल ग्रोथ रेट कितना हुआ है, सो था पांच सेंटीमीटर हो गया दस सेंटीमीटर, तो एक्चुअल ग्रोथ रेट कितना हुआ, पांच ही सेंटीमीटर बढ़ा ना, तो इसका एक्चुअल ग्रोथ रेट है पांच सेंटीमीटर, एक्चुअल मतलब Absolute growth Rate, ठीक है, that is absolute growth rate कितना है पांच सेंटीमीटर। बट अगर मैं इसका Relative growth Rate पूछूं तो इसी का Relative growth Rate मतलब पहले से अब ये लीफ का एरिया डबल हुआ कि नहीं, पहले पांच सेंटीमीटर था अब दस सेंटीमीटर हो गया, डबल हो गया ना, तो Absolute growth Rate आप क्या बोलोगे इसका, सॉरी Relative growth Rate, तो इसका आप Relative growth Rate hundred percent बोलोगे कि नहीं, ऑब्वियसली बोलोगे, पहले पांच सेंटीमीटर था डबल हो गया तो हंड्रेड परसेंट, और Relative growth Rate बोलो तो पांच सेंटीमीटर, ठीक है। सो इसको देखो फिर एंड में कंक्लूजन इसलिए बता रहा हूं, ये फिफ्टी सेंटीमीटर था फिफ्टी फाइव सेंटीमीटर हो गया, एक्चुअल ग्रोथ कितना हुआ, Absolute growth Rate पांच सेंटीमीटर बढ़ा है भैया, सिंपल है, गधा भी बता देगा ये, कोई भी बता देगा, ठीक है। अब हम आते हैं Relative growth Rate, था कितना सेंटीमीटर फिफ्टी, अब जो इनिशियली था फिफ्टी उससे बढ़ा कितना फिफ्टी फाइव, मतलब पांच सेंटीमीटर बढ़ा, तो Relative growth Rate आप क्या बोलोगे, Relative growth Rate आप क्या बोलोगे, टेन परसेंट बढ़ा है सिर्फ, बोलोगे कि नहीं। तो कहने का यही मतलब है दोनों का केस में Absolute growth Rate कितना था, Absolute growth Rate सिर्फ फाइव सेंटीमीटर है, बट Relative growth Rate यहाँ हंड्रेड परसेंट था और इस वाले का केस में टेन परसेंट है। कहने का मतलब यह है कि Absolute growth Rate आपका सेम हो सकता है, not a big deal, but relative growth rate maximum case में सेम नहीं होता, ठीक है।
So this was a very simple you know concept about absolute and relative growth rate. मतलब कि क्वांटिटेटिवली आपको कंपैरिजन कराया गया था ग्रोथ के बारे में। काफ़ी लोग, अ, डायग्राम देख के किताब में डर जाते हैं, तो इसको दो तरीके से समझा जा सकता है, एक Absolute growth Rate, एक है relative growth rate. I hope इसके बारे में आपका कंसेप्ट जो है पूरा क्लियर हो, और कोई भी कमेंट हो तो डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में बोलिए ही, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि मुझे भी अच्छा लगे, मैं और भी अच्छे अच्छे कंटेंट लेके आऊँ, ठीक है। एंड सो यही और क्या करना है, ठीक है। So stay tune for the next video, thank you very much.